नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का KD CLASSES में। इस वीडियो में सीटेट का पेपर सॉल्व करेंगे 1 january 2022 का, और इसमें मैथ का सेक्शन सॉल्व करेंगे। ये पेपर वन है और इसमें ये पेपर डाउनलोड किया गया है सीटेट के ऑफिशियल साइट से। इसको ये पेपर आपके पेपर से मैच करता है, लेकिन इसका फॉर्मेट थोड़ा अलग है। इसका प्रारूप देखने में अलग लगेगा आपको, लेकिन क्वेश्चन वही है। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। और इसमें इकतीस से सिक्सटी तक दिए गए हैं क्वेश्चन नंबर। तो इसको क्वेश्चन नंबर थर्टी वन दिया है। एक स्कूल में नाइन्टी सिक्स शिक्षार्थियों में से तीन बट्टे आठ शिक्षिकाएँ उच्च स्कूली कक्षाओं में पढ़ाती हैं। यदि उच्च स्कूली शिक्षिकाओं का दो बट्टे नौवां भाग गणित शिक्षिकाएं हैं, तो वह उच्च स्कूली शिक्षिकाएं जो गणित नहीं पढ़ाती उनकी संख्याएं हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, तीस। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दोस्तों इसका फॉर्मेट थोड़ा अलग लगेगा, लेकिन क्वेश्चन वही है। इसको और कोई पेपर ना समझें, आपका ही पेपर है ये, लेकिन फॉर्मेट थोड़ा अलग है। क्वेश्चन नंबर है थर्टी, इसमें थर्टी टू पीछे निकल गया। ये क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है। एक बट्टे दो माइनस दो बट्टे तीन माइनस चार बट्टे पाँच है। इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर फोर, उन्नीस बट्टे तीस। अपने पेपर से मिला लीजिए इस पेपर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। इसमें नंबरिंग अलग की गई है। जो सीटेट के ऑफिशियल साइट पे पेपर दिए हैं उसमें नंबरिंग अलग है, और आपके पेपर में है वो एक से तीस के रूप में दिए हैं। तो इसमें पेपर अलग नहीं है, लेकिन इसमें नंबरिंग अलग कर दी है। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री क्वेश्चन नंबर। एक संख्या चार हज़ार सात सौ बयासी और बत्तीस हज़ार एक सौ सत्तर में सात के अंकित मूल्यों के बीच का अंतर क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, जीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा पूर्ण संख्याओं के लिए सत्य नहीं है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, ए माइनस बी बराबर B minus A. Next question, question number thirty five, question number thirty five, जब किसी संख्या को छः से विभाजित करने के लिए कहा गया तो रानी ने उसे नौ से विभाजित किया और उसे भागफल इक्कीस और शेषफल तीन मिला। अपनी गलती का एहसास होने पर उसने संख्या को छः से विभाजित किया। अब कितनी कितना भागफल और शेषफल मिलेगा? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, भागफल बत्तीस, शेषफल जीरो। अपने पेपर से मिला लीजिए। इसका राइट आंसर है भागफल बत्तीस, शेषफल zero. Next question, question number thirty six, निम्नलिखित में से कौन सा तुल्य भिन्न का जोड़ा है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर इसमें दिया नहीं है, इस इसका क्वेश्चन ये क्वेश्चन गलत लग रहा है। चलिए चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, निम्नलिखित में से कौन सी संख्याएं पूर्ण घन नहीं हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, तीन सौ तैंतीस। Next question, question number thirty eight, Shikha एक ईंट भट्टा पर ईंटें खरीदने गई। ईंटों का मूल्य पच्चीस सौ रुपये प्रति एक हज़ार ईंट था। अगर उसके पास केवल चार हज़ार रुपये हैं तो वह कितनी ईंटें खरीद सकती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, सोलह सौ। Next question, question number thirty nine, Mini ने अपनी शिक्षिका को कहा, मैंने एक आयत बनाया जिसकी सभी भुजाएं चार सेंटीमीटर हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, सभी वर्ग आयत होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, Question number forty, त्रिभुज के कोणों का अनुपात चार अनुपात पाँच अनुपात छः है, इसके कोणों का मान कितना होगा? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, अड़तालीस साठ डिग्री, अड़तालीस डिग्री, साठ डिग्री, बहत्तर डिग्री। मैं आशा करता हूँ आपके पेपर से ये सारे क्वेश्चन मैच कर रहे होंगे। Next question, question number forty one, Ragini दोपहर के दो बजे स्टेशन पहुंचती है। उसे अलीगढ़ के लिए रेलगाड़ी लेनी है। चार रेलगाड़ियाँ, रेलगाड़ी ए, रेलगाड़ी बी, रेलगाड़ी सी, रेलगाड़ी डी के छूटने का समय क्रमशः सत्रह पाँच, चार बत्तीस, अठारह तीस और उन्नीस पंद्रह है। उसे कौन सी रेलगाड़ी लेनी चाहिए ताकि उसे कम से कम समय के लिए इंतज़ार करना पड़े? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वन, रेलगाड़ी ए। ऑप्शन नंबर वन सही है इसका। Next question, question number forty two, ये क्वेश्चन दिया है, आप देख लीजिए, अपने पेपर से मैच कर लीजिए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, चार फीट इंटू दो फीट इंटू दो फीट। ऑप्शन नंबर दो सही है। Next question, question number forty three, इस क्वेश्चन को देख लीजिए आप। सुश्री रेणु ने अपने छात्रों को आठ समूह में विभाजित किया और उनको अपना भार दर्ज करने को कहा। फिर उन्होंने समूह को अपना औसत भार परिकलन करने को कहा। समूह आ ने अपना भार तौला और औसत भार 38.2 किलोग्राम ज्ञात किया। उसके बाद उन्हें पता लगा कि उन्होंने किसी एक विद्यार्थी का गलत भाग भार प्रयोग किया है। 25.9 किलोग्राम की बजाय उन्होंने 29.5 किलोग्राम भार प्रयोग किया गया था। समूह का सही औसत भार कितना होगा? इसका राइट आंसर है option number one, thirty seven point seven five kilogram. Next question, question number चवालीस। दोस्तों इस क्वेश्चन को देख लीजिए, आपके पेपर में मैच कर रहा होगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number four, nine eight seven six five minus five, ये कोष्टक में बंद है, divide by eight equal to one two three four five.
Next question, question number forty five, Priyanshu के पास दस रुपये और बीस रुपये के नोट हैं। वह पचास रुपये बनाने के लिए बीस रुपये के दो नोट, दस रुपये के एक नोट उपयोग करती है। यही राशि बनाने के अन्य कितने तरीके हो और हो सकते हैं यदि हमें दोनों ही नोटों का प्रयोग करना हो? आप नोटों के दिक्स्थान व्यवस्था को अपेक्षित कर सकते हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो। ऑप्शन नंबर दो सही है, इसमें आंसर है एक। Next question, question number forty six, गणित के शिक्षक ने निम्नलिखित चार प्रश्नों को सामने रखा। इनमें से कौन सा प्रश्न मुक्त उत्तर वाला प्रश्न है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन। यदि दो संख्याओं का योग सत्रह है तो वे संख्याएं क्या हैं? Next question, question number forty seven, कक्षा में स्थानीय मान की संकल्पना को विकसित करने के लिए अध्यापक ने निम्नलिखित पहेली का उपयोग किया। मैं पाँच दहाई और चार इकाई से छोटा हूँ। इस पहेली का उद्देश्य है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, आधार दस और स्थानीय मान की संकल्पना को प्रबलित करना। Next question, question number forty eight, निम्न में से कौन सा से प्राथमिक कक्षाओं में आकृतियाँ पढ़ाने का उद्देश्य है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, इसमें ए और सी आ जाएंगे। ऑप्शन नंबर दो सही है। Next question, question number forty nine, दृष्टिबाधित विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग गणित शिक्षण अधिगम के साधनों के रूप में किया जा सकता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, ए और सी आ जाएंगे इसमें, ए जियो बोर्ड और गिनतारा। Next question, ज्यामितीय आकृतियों के शिक्षण के दौरान शिक्षिका ऐतिहासिक स्थानों के भ्रमण की योजना पर विचार करती है। यह प्रतिबिंबित करता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री। आकृतियाँ किसी भी वास्तुशिल्प का अनिवार्य भाग है और इस प्रकार के भ्रमणों से गणित को कक्षा के पार ले जाने में प्रोत्साहन मिलता है। Next question, question number fifty one. प्राथमिक कक्षा की एक गणित की अध्यापिका अपने छात्रों के सामने निम्नलिखित प्रश्न रखती है। रीना और समा एक दुकान पर एक बैग खरीदने के लिए जाती हैं। दुकानदार में मूल्य पर्चियों के साथ बहुत सारे बैग हैं। वे बहुत सारी मूल्य पर्चियों को देखकर चकरा जाती हैं। क्या आप मूल्य पर्चियों को या तो आरोही क्रम में या अवरोही क्रम में लगाकर उनकी सहायता कर सकते हैं? इसमें ये क्वेश्चन है। इसमें राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड। शिक्षिका प्रश्न का उपयोग संख्याओं की तुलना के पार जाने तथा आंकड़ों का प्रबंधन व छँटाई की संकल्पनाओं के परिचय के लिए कर सकती है। Next question, question number fifty two. राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा गणित की कक्षा के दृष्टिकोण को निरूपित करता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, छात्र कक्षा में अर्थपूर्ण प्रश्नों को प्रस्तुत एवं हल कर सक कर रहे हैं। Next question, question number fifty three. गणित में आकलन के साधन के रूप में उपाख्यानात्मक अभिलेख के लिए निम्न में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, दिन प्रतिदिन के आधार पर यह बच्चे की प्रगति को लिखित रूप में समावेशित करता है और अवलोकनात्मक वृत्तांत अभिलेख रखता है। Next question, question number fifty four.
एक कक्षा थर्ड की अध्यापिका ने अपनी कक्षा में गुणन का परिचय योग की पुनरावृत्ति और आयताकार सारणी से कराया। वह इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, गुणन का परिचय अनौपचारिक रणनीतियों से कराने हेतु विद्यार्थियों के पूर्व ज्ञान और उनके अनुभवों को उपयोग में ला रही है। Next question, question number 55। एक बच्ची गेंदों की गणना एक एक गेंद पर उंगली रखकर और क्रम से उस संख्या का नाम बोलते हुए कर रही है। उसने कुछ गेंदों की दो बार गणना की। इस बच्ची में पूर्व संख्या की किस अवधारणा को अभी और मजबूत करना है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, एक से एक संगतता, एक एक ही संगति। Next question, question number 56। गणित में भ्रांतियों को दूर कर सकते हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वन, बच्चों को उदाहरणों और गैर उदाहरणों में व्यस्त रखकर। Next question, question number 57। सुश्री रोमी अपनी गणित की कक्षा में विद्यार्थियों को निम्नलिखित अभिकलन करने हेतु उपयुक्त स्थिति सृजन करने के लिए कहती है। ये कंडीशन दी है चार। सुश्री रोमी द्वारा प्रयुक्त शिक्षण विधि के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, वह विद्यार्थियों की गणितीय कथनों और समस्या समाधान कौशल के विकास में सहायता करने का प्रयास कर रही है। Next question, question number 58। निम्नलिखित कथनों में से कौन से गणित शिक्षण के उच्च उद्देश्यों के सूचक हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ए और सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 59, न्यूमैन के अनुसार विद्यार्थी शब्द समस्या को हल करने में सक्षम हो इससे पहले वह पांच स्तरों को पूरा करें। ये स्तर नीचे यादृच्छिक क्रम से लिखे गए हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर। इसमें B A D C E ये सही होंगे इसमें, B A D C E. Next question, last question है, गणित के शिक्षक के पेशेवर विकास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा वांछनीय नहीं है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, अपने और दूसरे विद्यालयों के गणित के शिक्षकों के साथ न्यूनतम वार्तालाप। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।